गाइज आप लोग के लिए एक और बेस्ट न्यू लोन एप्लीकेशन लेकर के आ गया हूं। कम से कम इंटरेस्ट रेट पे आपको पर्सनल लोन प्रोवाइड करता है पचास हज़ार का, जिसका नाम है डॉज लीज लोन एप्लीकेशन। इस एप्लीकेशन से आपको लोन लेने का तरीका बताऊंगा, इंटरेस्ट रेट कितना लगेगा और आपका डेटा को सेफ एंड सिक्योर रखता है। क्या ये एप्लीकेशन आरबीआई और एनबीएफसी द्वारा रजिस्टर एप्लीकेशन है। टोटली रिव्यू करने के बाद आपको लोन के लिए अप्लाई करने का प्रोसेस बताऊंगा। इसकी डाउनलोडिंग की अगर मैं बात करूं तो एक लाख से भी ज़्यादा लोगों ने डाउनलोड करके यहां से पचास हज़ार तक लोन ले रहे हैं। और इसकी रिव्यू की अगर मैं बात करूं तो 3.7 रिव्यू देखने के लिए मिल जाता है, जिसका नाम है डॉजलीज लोन एप्लीकेशन। इस एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वहां पर क्लिक करके इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद आपको अबाउट फीचर्स की अगर मैं बात करूं तो इस एप्लीकेशन का यहां पे देख सकते हो एनबीएफसी द्वारा ऑथराइज्ड एप्लीकेशन है और आरबीआई द्वारा रजिस्टर। तो आप इस एप्लीकेशन पे 100% ट्रस्ट कर सकते हो, बिना कोई प्रॉब्लम के, बिना कोई इशू के आपका लोन प्रोवाइड करता है। इस एप्लीकेशन की अगर मैं बात करूं तो एक हज़ार से लेकर के पचास हज़ार तक का आपको डॉज लीज लोन एप्लीकेशन से आपको लोन प्रोवाइड किया जाता है। रिपेमेंट करने का समय की अगर मैं बात करूं तो तीन महीने से लेकर के बारह महीने तक का आपका रिपेमेंट करने का समय मिलता है। इंटरेस्ट रेट की अगर मैं बात करूं तो दस परसेंट से लेकर के चौबीस परसेंट तक का आपका इंटरेस्ट रेट लगता है। प्रोसेसिंग फ़ी की अगर मैं बात करूं तो एक परसेंट से लेकर के छः परसेंट तक का आपका प्रोसेसिंग फ़ी लगता है। और आपका परसेंटेज एनुअल की मैं बात करूं तो आठ परसेंट से लेकर के चौबीस परसेंट तक के। और गाइज इस एप्लीकेशन की अगर मैं बात करूं एज की, तो गाइज अगर आपका एज इक्कीस साल का है तो लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो और इसमें आधार कार्ड और पैन कार्ड आपका है तो लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। और आपका सोर्स ऑफ इनकम यानी कि अगर आप दस बारह हजार रुपये अर्न कर पाते हो तो लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। और आपके पास एक बैंक अकाउंट होना चाहिए ताकि आपका जो लोन अप्रूव हो आपके अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो। इस एप्लीकेशन में आपको आधार कार्ड और पैन कार्ड और एक बैंक अकाउंट होना चाहिए तो आपका लोन अप्रूव हो जाएगा और आपके डेटा को सेफ एंड सिक्योर रखता है। तो इस एप्लीकेशन पे 100% ट्रस्ट कर सकते हो बिना कोई प्रॉब्लम के। कोई भी लोन एप्लीकेशन से लोन लेने से पहले उसका रिपेमेंट का मेथड समझना जरूरी होता है। रिपेमेंट कैसे कैसे किया जाता है, इंटरेस्ट रेट कितना देना पड़ेगा, रिपेमेंट का प्रोसेस क्या होता है। यदि इस एप्लीकेशन के थ्रू लोन लेते हो और आपका तीस हजार का लोन अप्रूव हो जाता है, रिपेमेंट करने का समय छः महीने के लिए मिलता है। प्रोसेसिंग फी आपका लोन अमाउंट का तीन परसेंट लगता है नौ सौ रुपया प्लस जीएसटी एक सौ बासठ रुपया जो कि अठारह परसेंट और एनुअल इंटरेस्ट रेट सत्रह परसेंट टोटल आपका यहाँ पे हो गया तीस हजार का इंटरेस्ट रेट पंद्रह सौ पाँच रुपया और ईएमआई आपको पर मंथ पे करना पड़ेगा तीस हजार का छः महीने तक पाँच हजार दो सौ इक्यावन रुपया। और यहाँ पे ए आर पी, यहाँ पे A P R interest rate देख सकते हो, देखने के लिए मिल रहा है उनतीस परसेंट। तो गाइज अगर आप तीस हजार का अगर आप लोन लेते हो और आपके अपने बैंक अकाउंट में अट्ठाईस हजार नौ सौ अड़तीस रुपया आता है और टोटल रिपेमेंट करना पड़ेगा इकतीस हजार पाँच सौ पाँच रुपया, यानी कि टोटल कॉस्ट आपका लोन हुआ यानी पच्चीस सौ सड़सठ रुपया देखने के लिए मिल जाएगा। कम से कम इंटरेस्ट रेट में डॉज लीज लोन एप्लीकेशन आप लोग को लोन प्रोवाइड करता है।
इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है डिस्क्रिप्शन के लिंक के थ्रू। उसके बाद इंस्टॉल करने के बाद ओपन करना है। जैसे ही आप इंस्टॉल करने के बाद ओपन करते हो, उसके बाद गाइज यहाँ पे परमिशन मांगता है, फोन का मांगता है, कैमरा का मांगता है, एसएमएस का मांगता है, लोकेशन का मांगता है, स्टोरेज का मांगता है, कॉन्टैक्ट लिस्ट का मांगता है। तो गाइज आपको क्या करना है, यहाँ पे टिक कर देना है I here by agree वाले ऑप्शन पर। उसके बाद I agree वाले ऑप्शन पर क्लिक करके फर्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट करके फर्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट करके जितने बार भी आपसे परमिशन मांगेगा allow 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 आपको फिल कर देना है। उसके बाद अगर आपको यहाँ पे पढ़ना चाहते हो प्राइवेसी पॉलिसी तो पढ़ सकते हो, अदरवाइज I agree वाले ऑप्शन पर टिक कर देना है। और गाइज जैसे ही एग्री वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हो उसके बाद गाइज साइन इन करना पड़ता है या साइन अप करना पड़ता है मोबाइल नंबर से। तो गाइज चलिए आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर फिल कर लेना है। तो गाइज यहाँ पे देख सकते हो मैं अपना मोबाइल नंबर फिल कर लिया हूँ। जैसे ही आप अपना मोबाइल नंबर फिल कर लेते हो उसके बाद सेंड ओटीपी पर आपको क्लिक करना है। और गाइज जैसे ही सेंड ओटीपी पर क्लिक करते हो तो गाइज आपको कुछ समय तक वेट कर लेना है। और गाइज जैसे ही कुछ समय तक वेट करते हो तो गाइज आपके अपने मोबाइल नंबर पे आपका ओटीपी जाता है। तो गाइज उस ओटीपी को यहाँ पे आपको क्या करना है, फिल कर लेना है। गाइज कुछ समय तक वेट भी कर लेना है, कभी-कभी आपका ओटीपी लेट भी जाता है। तो ओटीपी को यहाँ पे फिल करने के बाद अब आपको कन्फर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। और गाइज जैसे ही आप कन्फर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हो तो गाइज यहाँ पे लेवल अप में आपको दस हजार का लोन मिल सकता है, क्रेडिट लिमिट मिला है। गाइज वीडियोस को कंप्लीट देखो, आपको टोटली मैं आपको बताने वाला हूँ। जो लोग मिस करोगे तो आपको कुछ समझ में नहीं आएगा और कमेंट में बोलोगे कि ये एप्लीकेशन है वो एप्लीकेशन है और आपने बताया नहीं। तो गाइज इसमें आपको दस हजार का लिमिट मिल चुका है, जिसमें कि आपको तीन महीने तक का रिपेमेंट करने का समय और इंटरेस्ट रेट की मैं बात करूं तो zero point zero six five percent आपका पर डे इंटरेस्ट रेट लगता है। उसके बाद यहाँ पे क्रेडिट लोन मिलता है जो कि लिमिट आपको मिल जाएगा तीस हजार का, छह महीने का रिपेमेंट करने का समय, इंटरेस्ट रेट आपका सेम। उसके बाद डॉज लोन आपको देखने के लिए मिलेगा, मैक्सिमम क्रेडिट लिमिट पचास हजार का, जो कि बारह महीने का रिपेमेंट करने का समय। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो इंटरेस्ट रेट सेम। तो गाइज अब आपको करना है लोन के लिए अप्लाई करना है। तो लोन के लिए अप्लाई करना है तो गेट मनी नाउ वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। और गाइज जैसे ही आप गेट मनी नाउ वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करते हो तो गाइज यहाँ पे अब आपको देखने के लिए मिल जाता है वेरिफिकेशन करना पड़ता है, उसके लिए कुछ आपको इन्फॉर्मेशन फिल करना पड़ता है। तो इन्फॉर्मेशन फिल करने के लिए फर्स्ट ऑप्शन में देख सकते हो आपको सिलेक्ट करना पड़ता है एम्प्लॉयमेंट टाइप। तो एम्प्लॉयमेंट टाइप सिलेक्ट करने के लिए आपको एरो वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पे अनएम्प्लॉयमेंट हो, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट हो, सैलरी पर्सन हो, सीनियर एग्जीक्यूटिव हो, इसमें से आप देख सकते हो क्या हो। तो एम्प्लॉयमेंट टाइप में गवर्नमेंट जॉब स्टूडेंट हो, कंपनी का मैनेजर हो, तो जो भी आपको यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है। मैं सैलरी पर्सन हूँ तो सैलरी पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे मैरिटल स्टेटस सिंगल हो, मैरिड हो, तो गाइज यहाँ से आप जो भी हो आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद एजुकेशन क्वालिफिकेशन, तो एरो वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हो तो यहाँ पे देख सकते हो सेकेंडरी स्कूल में हो, हाई स्कूल में हो, डिप्लोमा की हो, बैचलर हो, मास्टर हो या डॉक्टरेट हो, तो इसमें से जो भी आपका डिग्री है तो गाइज यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे मंथली इनकम कितना है। अगर आप अगर काम करते हो, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट हो गया, सैलरी पर्सन हो गए, गवर्नमेंट जॉब हो गए, तो आपके पास कितने पर मंथ पैसे मिलते हैं। तो गाइज यहाँ पे जो भी आपके पैसे मिलते हैं पर मंथ, तो गाइज यहाँ पे आपको अमाउंट सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद रेसिडेंशियल टाइप में आपको रेंटेड पे रहते हो या ऑफिस प्रोवाइड किया है आपको घर, या ऑन खुद का घर है या अदर। तो गाइज मैं रेंटेड पे रहता हूँ तो रेंटेड पर मैं क्लिक करूंगा। उसके बाद जैसे ही आप रेंटेड क्लिक कर लेते हो उसके बाद आपको स्क्रॉल करके ऊपर आना है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो आपको देखने के लिए मिल जा रहा है ईमेल आईडी, यहाँ पे आपको फिल करना है, कंपनी का नाम फिल करना है। अगर आप बिजनेस भी करते हो तो आपका बिजनेस का क्या नाम है, तो जो भी आपका बिजनेस का नाम है तो बिजनेस नेम भी आपको फिल करना है। उसके बाद अब आपको देखने के लिए मिल जाता है एड्रेस ऑफ कंपनी, तो कंपनी का एड्रेस क्या है, तो जहां भी आप रहते हो, जहां कंपनी में काम करते हो तो वहां का आपका एड्रेस होगा ना। तो जो कंपनी में काम करते हो आपके सैलरी कितने दिन में मिलते हैं, मतलब कि जो आपका डेट होता है लास्ट डेट कितना मिलता है। तो गाइज मेरे को सात तारीख को बैंक अकाउंट में मेरे पैसे मिल जाते हैं। तो गाइज अब आपको देखने के लिए मिल जाता है पर्पज ऑफ लोन, लोन लेने का आखिर आपका पर्पज क्या है, क्यों लोन लेना चाहते हो। तो यहाँ पे काफी सारे आपको देखने के लिए मिल जाते हैं जो भी आपके रीजन है जिसके वजह से आप लोन लेना चाहते हो उस चीज को आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो गाइज यहाँ पे आपको पर्पज ऑफ लोन सिलेक्ट करने के बाद सारे डिटेल को अच्छे तरीके से आपको क्या करना है, फिल कर लेना है। और गाइज जैसे ही आप फिल कर लेते हो उसके बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद जैसे ही आप कुछ समय तक वेट कर लेते हो उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद मी वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। और गाइस जैसे ही मी वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हो तो गाइस यहाँ पे अब आपको देखने के लिए मिल जाता है बैंक कार्ड का ऑप्शन। तो गाइस आपको बैंक कार्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद जैसे ही आप यहाँ पे बैंक कार्ड पर क्लिक करते हो प्लस वाले ऐड योर बैंक कार्ड पर आपको क्लिक करना है। और गाइस यहाँ पे देख सकते हो बैंक का इंफॉर्मेशन फिल करना पड़ता है। बैंक का इंफॉर्मेशन फिल करने के लिए आपको फर्स्ट में आईएफएससी कोड डालना पड़ेगा, उसके बाद बैंक अकाउंट का नंबर डालना पड़ेगा, कंफर्म बैंक अकाउंट क्लिक करके और कंफर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। तो चलिए मैं अपना बैंक अकाउंट फिल कर लेता। तो गाइस जैसे ही आप अपना बैंक अकाउंट फिल कर लेते हो उसके बाद यहाँ पे अवेलेबल क्रेडिट लिमिट दिखा देगा। अगर आपको at a time loan approve हो जाएगा तो अदरवाइज यहाँ पे आपको ऑर्डर हिस्ट्री का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। ऑर्डर हिस्ट्री में क्लिक करोगे तो 24 आवर्स के अंदर आपका लोन अप्रूव हो जाएगा। तो गाइज यहाँ पे आपका शो हो जाएगा कि आपका लोन ऑफर यहाँ पे अगर प्रोसीड हो जाएगा, यानी कि अगर आपका अप्रूव हो जाएगा तो अप्रूव हो जाएगा। बैंक अकाउंट ऐड करोगे तो आपके अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा। अदरवाइज अगर आपका इस एप्लीकेशन के थ्रू लोन अप्रूव नहीं भी होता है तो नीरा एप्लीकेशन से, Kreditbee एप्लीकेशन से, Navi एप्लीकेशन से, Fibe एप्लीकेशन से लोन के लिए कैसे अप्लाई करना है, सारे एप्लीकेशन आरबीआई और एनबीएफसी द्वारा ऑथराइज्ड एप्लीकेशन है। उस पर प्रॉपर वीडियोस बना करके लिंक दे दिया हूँ डिस्क्रिप्शन में, एक एक करके वीडियोज को चेकआउट कर सकते हो और आपका हंड्रेड परसेंट लोन अप्रूव हो जाएगा। कम से कम इंटरेस्ट रेट में रिपेमेंट करने का समय ज़्यादा दिन के लिए मिलता है, तो एक एक करके वीडियोज को चेकआउट कर सकते हो। आई बटन में और डिस्क्रिप्शन में वीडियोज का लिंक डाल दिया हूँ। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो। तो मिलते हैं ऐसे ही नए और लोन एप्लीकेशन के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।